हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? रेडमी ने दोस्तों अपना नया बजट फ़ोन लॉन्च कर दिया Redmi A3, जो कि आपको मिलता है दोस्तों कुछ इस तरीके से रेड और वाइट कलर के बॉक्स में। तो बॉक्स तो काफ़ी फ्रेश है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा क्या नया बॉक्स है या फिर फ़ोन के अंदर भी आपको Features नए मिलते हैं और ये बजट फ़ोन काफ़ी कम रेट में मिलने वाला रेडमी का ए थ्री कैसा है। तो ए वन के बाद ए टू और अब आ चुका है दोस्तों ए थ्री। देखते हैं दोस्तों इसके अंदर आपको कैसे Features मिलते हैं, तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। बॉक्स पे तो रेट ज़्यादा है नौ हज़ार का, लेकिन ये आपको सात हज़ार दो सौ तीन सौ रुपये के आसपास मिल जाएगा, तो साढ़े सात हज़ार से नीचे ही इसका प्राइस है। अनबॉक्स करते हैं तो कुछ इस तरीके से किताब की तरीके से दोस्तों इसका बॉक्स ओपन होता है और यहाँ पे जो है डबल डबल जो है इस तरीके से आपको ओपन करने के बाद जो यहाँ पे फ़ोन रखा हुआ मिल जाता है, जो मेरे पास green colour में अजीब तरीके से ये जो है कार्ड रखा हुआ मिलता है दोस्तों। इसमें जो है नीचे की तरफ फिटिंग मतलब चार्जर और केबल की रखी हुई है, तो वो भी देख लेते हैं। अभी यूज़र मैनुअल के बाद यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ है और कुछ इस तरीके से आपको छुपे भी रखी हुई मिल जाती है एक वाइट कलर में टाइप सी केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, तो यहाँ पे आपको रखी हुई मिल जाती है। और इसके बराबर में ही आपको रखा हुआ मिल जाता है दोस्तों ये वाइट कलर में एक चार्जर, जो कि एक सिंपल टेन what का ही चार्जर है। तो चार्जर फास्ट तो नहीं दिया गया, सिंपल दस वॉट का ही मिलता है और बॉक्स में कवर भी नहीं है। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं साढ़े सात हज़ार के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों रेट के हिसाब से सही मिल जाते हैं। बस अगर चार्जर अगर फास्ट हो जाता ना अट्ठारह वॉट का तो और बढ़िया हो जाता, तो वो चीज़ आपको पहले की तरीके से ही देखने को मिलती है और कवर भी नहीं है। अनरैप कर लेते हैं दोस्तों हमारे Redmi A3 को। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है वो काफ़ी कमाल का मिल जाता है। मतलब आईफोन के तरीके से कैमरे जो आजकल सभी फ़ोन्स में आ रहे हैं उस तरीके का डिज़ाइन नहीं है, अपना अलग ही कुछ डिज़ाइन है इसके अंदर। रेडमी की ब्रांडिंग नीचे की तरफ मिलती है, green colour में पूरा बैक पैनल है फ्लैट। और दोस्तों कैमरे के अंदर आपको जो ये रिंग आपको देखने को मिलता है गोल्डन शेड में, जो कि इसको बहुत ही बढ़िया लुक देता है। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है दोस्तों, एकदम स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। और यहाँ पे इस तरीके के डिज़ाइन में आपको दो कैमरे दिए गए हैं, एक लेफ्ट साइड पर, दूसरा बीच में और तीसरी साइड में जो आपको फ्लैश लाइट मिल जाती है। और पूरा आपको कैमरे का जो मॉड्यूल मिलता है गोल्डन शेड में मिलता है। जब आप इसको लाइट में से मूव करेंगे, जो कि काफ़ी बढ़िया जो है लाइट की रिफ्लेक्शन देखने को मिलती है। तो काफ़ी प्रीमियम डिज़ाइन आपको मिल जाता है क्वालिटी में भी और लुक वाइज भी। आपको इसका डिज़ाइन कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा, मुझे इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। चलिए इसको ऑन कर लेते हैं दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ Redmi A3 use करने में कैसा और इसकी डिस्प्ले कैसी है, चलाने में एक्सपीरियंस आपको कैसा मिलता है। तो इसके अंदर आपको दोस्तों साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है, जो कि एक I P S H D plus display है। तो दोस्तों डिस्प्ले का साइज़ तो इसके अंदर आपको काफ़ी सही मिल जाता है, लेकिन एक्सपीरियंस जो है कैसा है तो उसको देख लेते हैं। तो यूज़र इंटरफेस जो है दोस्तों इसमें आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। एप्लीकेशन सारी लोड हो चुकी है, सेटअप हो चुका है हमारा Redmi A3 latest. तो कुछ इस तरीके से आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। थोड़ी सी एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस तो इसमें आपको मिल जाती हैं जिनको आप डिलीट कर सकते हैं, तो आप डिलीट कर दिएगा। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके इसकी। तो यहाँ पे दोस्तों आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है डिस्प्ले में, पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन तो नहीं है। और डिस्प्ले के जो आपको कलर्स मिलते हैं वो काफ़ी बढ़िया मिलते हैं। एच डी प्लस डिस्प्ले, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको जो कलर्स वगैरह मिल जाते हैं वो काफ़ी सही मिल जाते हैं, ब्राइटनेस भी काफ़ी सही है। अगर full H D plus display होती ना तो काफ़ी बढ़िया रहता।
तो डिस्प्ले का जो साइज़ है दोस्तों वो काफ़ी सही मिल जाता है। डिज़ाइन अगर जो है दोस्तों थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़िया होता पंच होल कैमरे वाला तो और मज़ा आ जाता, तो वो चीज़ तो देखने को नहीं मिलती। लेकिन कलर्स वगैरह जो है ब्राइटनेस है उस चीज़ को लेकर आपको शिकायत नहीं होगी, दिक्कत आपको बिल्कुल भी नहीं होगी। डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर, साइज़ को लेकर ये चीज़ काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। बस जो चीज़ मुझे इसके अंदर एवरेज लगी वो इसके डिस्प्ले का डिज़ाइन ही है, जो कि आपको पंच होल कैमरे वाला नहीं दिया गया। बाकी इसके अलावा चीज़ें जो आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। रिफ्रेश रेट भी अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कितना मिलता है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है, जो कि डेडिकेटेड स्लॉट मिलता है, मतलब दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं इसके अंदर आप। नीचे की तरफ चार्जिंग पोर्ट और माइक मिल जाता है। राइट साइड से आप देखेंगे दोस्तों तो वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन आपको साइड में देखने को मिलता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसमें आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर। तो कुछ इस तरीके से साइडों से इसका डिज़ाइन आपको मिलता है। फ्रेम की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्पीकर्स मिल जाते हैं और हेडफोन जैक दिया गया है। तो स्पीकर इसमें आपको जो है ना मतलब ऊपर की तरफ मिलते हैं और हेडफोन जैक भी मिल जाता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। I R blaster तो इसमें नहीं है, टी वी सी वगैरह नहीं चला सकते इससे आप। बाकी रैम और स्टोरेज की बात करें और रैम और इसमें आपको रिफ्रेश रेट कितना मिलता है, तो डिस्प्ले में दोस्तों इसमें आपको मिल जाता है नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। तो स्मूथनेस जो है दोस्तों डिस्प्ले के अंदर वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। जो एक्सपीरियंस है इसको यूज़ करने का वो आपको काफ़ी स्मूथ काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, तो उस चीज़ को लेकर आपको दिक्कत नहीं होगी। तो ये चीज़ भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, काफ़ी कम प्राइस में रिफ्रेश रेट सही है। और इसके अलावा इसके अंदर आपको जो दोस्तों रैम और स्टोरेज दी गई है वो मिलती है दोस्तों तीन जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो इसके अंदर आपको दोस्तों बेस वेरिएंट में मिलती है three G B three G B RAM और sixty four G B internal storage. और जो दोस्तों तेरह जी बी जो है कुछ इस तरीके से यूज्ड है, तो पचास जी बी के आसपास आपको फ्री मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का जो है बिल्कुल ही लेटेस्ट वर्जन मिलता है, एंड्रॉयड फोर्टीन। ये चीज़ इसमें आपको बहुत ही कमाल की मिलती है दोस्तों, बिल्कुल ही लेटेस्ट सॉफ्टवेयर दिया गया है। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी कमाल की मिल जाती है। लेटेस्ट वर्जन जो है इसके अंदर आपको एंड्रॉयड का पहले से मिल जाता है आउट ऑफ the box. तो ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। चलिए मैंने इसको रीस्टार्ट कर दिया, देखते हैं परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कैसा है और नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको कैसी परफॉर्मेंस आपको इसको देखने को मिलती है इसके अंदर, क्या ये मतलब हैंग टाइप का होता है या फिर नहीं। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो प्रोसेसर दिया गया है तो उसके बारे में बात करें, इसके अंदर आपको मिलता है दोस्तों मीडियाटेक का G thirty six processor. Restart मैंने इसको कर दिया, देखते हैं कितना टाइम लगाता है। वैसे दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा, नॉर्मल यूज़र अगर आप हैं तो प्राइस के हिसाब से इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस ठीक ठाक मिल जाती है। मतलब जैसा अगर आप एक थोड़े बहुत नॉर्मल यूज़र हैं, व्हाट्सएप यूट्यूब वगैरह आपको यूज़ करना है, थोड़ी बहुत गेमिंग करनी है तो दिक्कत नहीं होगी। बाकी अगर आप एक हैवी यूज़र है ना, परफॉर्मेंस ही आपको बढ़िया चाहिए, गेम वगैरह ज़्यादा खेलना है, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों परफॉर्मेंस आपको नॉर्मल टाइप की देखने को मिलती है। मैं आपसे यही कहूँगा आप अपना थोड़ा बजट बढ़ा के और दूसरे स्मार्टफोन्स भी चेकआउट ज़रूर करिएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है दोस्तों आपको इसके अंदर जो है परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। रीस्टार्ट टेस्ट में भी इसने नॉर्मल टाइप का ही टाइम लगाया, बहुत ज़्यादा फास्ट तो ये जो है रीस्टार्ट नहीं हुआ और जो है दोस्तों काफ़ी मतलब नॉर्मल टाइप का ही टाइम लग गया इसमें। कुछ एप्लीकेशंस भी मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, तो एप्लीकेशन सारी लोड हो चुकी हैं। बात करें दोस्तों इसकी बैटरी के बारे में, तो इसके अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा, तो बैटरी तो काफ़ी अच्छी है इसके अंदर। बाकी अगर चार्जर और फास्ट हो जाता तो काफ़ी बढ़िया रहता, लेकिन देखा जाए तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो Features मिलते हैं नॉर्मल टाइप के आपको मिल जाते हैं इसके प्राइस को देखते हुए। सबसे मेन चीज़ जो इसकी बिल्ड क्वालिटी, जो इसका एक्सपीरियंस है यूज़ करने का, डिस्प्ले की क्वालिटी, वो चीज़ें काफ़ी बढ़िया हैं।
तो एक्सपीरियंस आपको स्पीड को लेकर नॉर्मल टाइप का ही आपको मिलेगा दोस्तों। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो बैक साइड पर आपको एट एमपी का ही मेन कैमरा मिलता है इसके अंदर। अब नंबर से फ़र्क नहीं पड़ता, क्वालिटी देखते हैं दोस्तों तो इसके अंदर आपको जो कलर्स मिलते हैं फोटोज़ के वो आपको ठीक ठाक मिल जाते हैं। रेट के हिसाब से मुझे इसका कैमरा काफ़ी सही लगा, कलर्स वगैरह भी काफ़ी बढ़िया, डिटेल्स भी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है और पोर्ट्रेट मोड में भी जो है काफ़ी अच्छे से काम करता है। तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है इसके दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती है रेडमी के लेटेस्ट ए थ्री के अंदर सिर्फ साढ़े सात हज़ार के बजट में और साढ़े सात हज़ार से भी कम प्राइस में आपको मिल जाएगा सात हज़ार दो सौ तीन सौ के आसपास। चलिए बात करते हैं सबसे मेन चीज़ आपके लिए फ़ोन कैसा रहेगा कैसा नहीं। तो दोस्तों देखा जाए तो क्वालिटी वाइज जो इसके अंदर आपको Features मिलते हैं काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। जैसे अगर आपको डिस्प्ले बढ़िया चाहिए तो ये फ़ोन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। डिस्प्ले का size, design, quality, refresh rate सभी चीज़ आपको अच्छी मिल जाती है। बस अगर डिज़ाइन थोड़ा और बेटर होता तो काफ़ी बढ़िया हो जाता, लेकिन क्वालिटी सबसे इंपॉर्टेंट है तो वो चीज़ अच्छी आप इसको ले सकते हैं अगर आपको बढ़िया डिस्प्ले चाहिए। इसी के साथ दोस्तों बैटरी अगर आपको अच्छी चाहिए तो वो चीज़ भी सही मिल जाती है। इसके अंदर आपको बैटरी काफ़ी अच्छी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसके अंदर आपको दिया गया है। डिज़ाइन अगर आपको बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ भी आपको दोस्तों अच्छी मिल जाती है। बैक साइड से डिज़ाइन की क्वालिटी भी बढ़िया है, लुक वाइज भी काफ़ी फ्रेश डिज़ाइन है। ऐसे में ऐसा नहीं मतलब जैसे कॉपी टाइप का दूसरे फ़ोन्स में जैसा आपको देखने को मिल रहा है आजकल, आईफोन जैसे देखने को मिलते हैं ज़्यादातर फ़ोन्स के डिज़ाइन, तो वैसा नहीं है दोस्तों, बिल्कुल ही यूनिक डिज़ाइन है। और दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल जाती है, रैम और स्टोरेज भी सही दी गई है और नॉर्मल परफॉर्मेंस में भी आपको सही मिल जाता है ये फ़ोन। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों बस जो है मुझे इसकी कैमरे मतलब प्रोसेसर जो है ना वो चीज़ थोड़ा सा डाउन लगा, अगर और बेटर होता तो काफ़ी बढ़िया हो जाता। बाकी दोस्तों मतलब प्राइस के हिसाब से देखा जाना तो इतने प्राइस में ज़्यादातर Features आपको ऐसे देखने को मिलते हैं, उस हिसाब से देखा जाए तो क्वालिटी में फिर भी उनसे बेटर ही है दूसरे स्मार्टफोन से जो आपके दूसरे ब्रांड्स में देखने को मिलते हैं। आपको ये कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको उसको जो है ना कंपेरिजन देखना है किसी और फ़ोन के साथ तो कमेंट में बताइएगा, मैं कोशिश करूँगा आपकी पसंद की वीडियो लाने की। आपको ये कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।